हेलो नमस्कार दोस्तों, सात फरवरी दो हज़ार अठारह की the Hindu editorial discussion में आपका स्वागत है। यहाँ पे हम द हिंदू के इंपॉर्टेंट एडिटोरियल के साथ कुछ मेंस के क्वेश्चन है वो डिस्कस करते हैं। तो चलिए आज देखते हैं सबसे पहले कौन सा मेंस का क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करना है। तो आज का जो क्वेश्चन है वो मेनली जी एस थ्री के इकोनॉमी से रिलेटेड है। तो क्वेश्चन ये है कि भारत का जो ease of doing business में जो रैंकिंग है वो इतनी अच्छी नहीं रही है, मतलब जितनी आशा की गई थी उतनी अच्छी नहीं रही है। तो इसके लिए गवर्नमेंट को जो कॉन्ट्रैक्ट इन्फॉर्मेंस कॉन्ट्रैक्ट जो इन्फोर्सिंग की जो बात आती है इसमें क्या क्या चेंजेस करने चाहिए, मतलब हमारे देश में कौन कौन सी चीज़ चीज़ों में कमी है जिसकी वजह से हमारा ease of doing business है वो काफ़ी पीछे है। जैसे एग्जाम्पल दिया गया कि यहाँ पे जो कॉन्ट्रैक्ट इन्फोर्सिंग की जो बात आती है वो हमारे देश में अच्छी नहीं है, क्योंकि इसके बारे में हमने कल एक आर्टिकल डिस्कस किया था। तो वो पॉइंट आपको यहाँ पे बताने कि कौन कौन से ऐसे रीजन है कि जिसकी वजह से हमारे देश की हालत इन मामलों में ज़्यादा अच्छी नहीं बताई जा रही है। तो आपको सबसे पहले ये बताना है कि भाई ease of doing business है जो रैंकिंग है वो किस आधार पर निकाली जाती है, तो वो पैरामीटर आपको बताने। इसका बताना कि इंडिया में ये पैरामीटर है ये सही क्यों नहीं है, मतलब क्या कहाँ कहाँ कमी आ रही है पैरामीटर्स में, तो वो सारे पैरामीटर आपको एक एक करके यहाँ पे पॉइंट्स बताने और फिर आगे बताना कि इंडिया को इसमें क्या क्या चेंजेस है वो लेके आने चाहिए। तो कल हमने इसके बारे में कुछ पॉइंट डिस्कस किए थे, तो वहाँ पर आप कुछ पॉइंट है वो नोट डाउन कर सकते हो। और काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है वो आपको एक सौ पचास वर्ड में अटेम्प्ट करना है। तो एक सौ पचास वर्ड का क्वेश्चन है, आप इजीली इसको अटेम्प्ट कर सकते हो। और देखो मैं आपको दो तीन बातें बताना चाहूँगा कि एक तो जो जनवरी महीने की जो पीडीएफ है पूरी कंपाइलेशन है पूरे महीने का मर्जर फाइल है वो आप नीचे लिस्ट जो लिंक दिया गया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हो। Welcome U P S C की साइट है, वहाँ पे आपको मिल जाएगा। प्रीलिम्स का अलग वीडियो है, नहीं प्रीलिम्स का सॉरी अलग पीडीएफ है और मेंस का अलग पीडीएफ, वो दोनों आपको पूरे पीडीएफ पूरे महीने भर के मिल जाएंगे। क्योंकि जनवरी से पूरे सिस्टम एक ढंग से मैंने अरेंज किए हैं तो वहाँ से आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। बाकी अगले महीने से जो भी होंगे हम उनको अलग अलग साथ साथ करते रहेंगे। तो अभी मैं आपको बताता हूँ कि जो भी मर्जर की पीडीएफ फाइल है वो आप वहाँ से एक साथ पूरे महीने की डाउनलोड कर सकते हो। इसके साथ अगर कोई भी आपको पीडीएफ वगैरह कुछ भी चाहिए नोट्स वगैरह की, तो आप वहाँ से वो पीडीएफ आपको ईजिली मिल जाएगी। तो अब चलते हैं हमारी डिस्कशन की तरफ। तो आज देखो जो पहला आर्टिकल आया है वो आया है मेनली इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर के बारे में कि हमारे देश का Manufacturing Sector है उसके क्या हालात हैं और गवर्नमेंट ने इस बजट में क्या प्रावधान किए हैं और उसके लिए क्या मतलब जो भी गवर्नमेंट ने पॉलिसी वगैरह बनाई है वो क्या हमारे देश के लिए अच्छी है या नहीं है। तो वो सारे पॉइंट्स यहाँ पे डिस्कस किए गए हैं जो कि हमारे लिए जी एस थ्री में इंपॉर्टेंट होता है। इकोनॉमी का पॉइंट आता है वहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर वगैरह की बात होती है। तो तो आर्टिकल सबसे पहले कह रहा है कि हमारे देश के अंदर गवर्नमेंट ने काफ़ी अच्छे प्रावधान किए हैं, जैसे कि बजट है उसके अंदर कस्टम ड्यूटी है उसको बूस्ट किया है, जो कि बहुत अच्छी बात है। अब देखो बजट के अंदर कस्टम ड्यूटी बढ़ाई गई है, इसका मतलब यह गवर्नमेंट ये चाह रही है कि हमारे देश में जो स्वदेशी चीज़ें हैं उनको बढ़ाया जा सके और गवर्नमेंट चाह रही है कि इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम है हमारे देश काफ़ी ज़्यादा आयात करता है, गोल्ड भी काफ़ी ज़्यादा इंपोर्ट करता है और उसके बाद इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम बहुत ज़्यादा इंपोर्ट करने पड़ते हैं इंडिया को। तो गवर्नमेंट चाह रही है कि भाई इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम हम अगर हमारे देश में ही बनाएँ ताकि हमारे देश के लोगों को रोजगार भी मिलेगा और हमारे देश में एक तरीके से जो इलेक्ट्रॉनिक इंपोर्ट हो रहे हैं उनका खर्चा भी कम हो जाएगा। तो इसलिए गवर्नमेंट स्वदेशी को बूस्ट करने के लिए, आप स्वदेशी को प्रमोट करने के लिए इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम पे कस्टम ड्यूटी वो बढ़ा रही है और इससे घरेलू कंपनी है उनको फायदा होगा।
अब देखो इससे आरोप प्रत्यारोप दोनों साइड के पॉइंट आते हैं। कुछ लोग ऐसा कहते हैं गवर्नमेंट का डिसीजन अच्छा नहीं है, इंडिया की इंडिया की जो इंडस्ट्री कंपनी है तो इतनी अच्छी है नहीं, और इंडिया फॉरेन के जो क्वालिटी के प्रोडक्ट हैं वो इंडिया में आने नहीं दे रहा है, जो कि काफ़ी गलत बात है। जब यहाँ पे नया पॉइंट आता है राइटर, देखो राइटर मैंने काफ़ी अच्छे डिसीजन बता रहे हैं इस ऑल ओवर इस आर्टिकल में। राइटर का कहना है कि एक तो जो इन्वर्टेड ड्यूटी स्ट्रक्चर है वो गवर्नमेंट को फॉलो करनी चाहिए। अब इन्वर्टेड ड्यूटी स्ट्रक्चर क्या होती है पहले हम वो देख लेते हैं। इन्वर्टेड ड्यूटी स्ट्रक्चर का मतलब ये है कि जैसे देखो आप इंडिया में कुछ पेन का एग्जाम्पल ले लो कि अगर इंडिया में कोई भी पेन है वो अगर चाइना से इंपोर्ट, एग्जाम्पल ले लो कि चाइना से इंपोर्ट किया जा रहा है, तो पेन इंडिया में आ रहा है मान लो पाँच दस रुपये का, सॉरी सौ रुपये का पेन आ रहा है मान लो, अगर उसके ऊपर दस परसेंट कस्टम ड्यूटी है तो कितने का हो गया, एक सौ दस रुपये का वो पेन इंडिया में आ गया। बट अगर वहीं इंडिया जो पेन बनाने की जो रॉ मटेरियल है अगर उसको इंपोर्ट करता है तो इंडिया को जो रॉ मटेरियल है वो पड़ता है वहाँ पे, मतलब ये मान लो कि अस्सी नब्बे रुपये का तो वो रॉ मटेरियल हो गया अस्सी रुपये का, और उसके बाद में आपको यहाँ पे कस्टम ड्यूटी पे करनी पड़ती है, तो कस्टम ड्यूटी होगी दस से बीस परसेंट जो भी है, तो उसके अकॉर्डिंग कितना होगा, मतलब इसकी प्राइस जो ऑल ओवर जो पेन बनाने का खर्चा पड़ेगा वो इंडिया में पड़ जाएगा एक सौ बीस से एक सौ तीस रुपये। तो ऑब्वियसली कस्टमर है वो एक सौ दस रुपये वाला पेन ही खरीदना चाहेगा ना, कि वो सस्ता पड़ रहा है। तो इसलिए क्या करेगी, इसलिए गवर्नमेंट क्या कर सकती है, इसलिए गवर्नमेंट ये कर सकती है कि भाई जो इंडिया ने जो रॉ मटेरियल इंपोर्ट किया था उस पर जो ड्यूटी लगी हुई थी ना, जो अस्सी रुपये का रॉ मटेरियल था उसको ड्यूटी लगी थी, इसको कम कर देना चाहिए इंडिया को, ताकि इसके ऊपर कम कर देगा तो क्या होगा, रॉ मटेरियल है इंडिया में सस्ता आ जाएगा, तो इंडिया के जो प्रोडक्ट है वो बाहर के प्रोडक्ट्स को टक्कर दे सकेंगे। तो गवर्नमेंट को यह करना चाहिए कि इन्वर्टेड ड्यूटी स्ट्रक्चर उसको फॉलो करना चाहिए कि जो कस्टम ड्यूटी है वो तो बढ़ा देनी चाहिए, और जो कस्टम ड्यूटी इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम है उन पर बढ़ा देनी चाहिए, और जो रॉ मटेरियल पे जो ड्यूटी लगती है उसको कम कर देना चाहिए, ताकि रॉ मटेरियल पे इनकम कस्टम ड्यूटी कम होगी तो उसका फायदा ये हो जाएगा कि कच्चा माल सस्ता आ जाएगा इंडिया में, तो उसके बाद उसका Manufacturing Sector में फायदा होगा, लोगों को रोजगार भी मिलेगा। इसी के साथ साथ भारत में गरीबी है वो कम होगी और और सेक्टर पर जो बोझ है वो भी कम हो जाएगा। तो इस चीज़ को कहते हैं कि गवर्नमेंट को इन्वर्टेड ड्यूटी स्ट्रक्चर को फुला करना चाहिए, मतलब रॉ मटेरियल पर टैक्स है वो ज़्यादा नहीं होना चाहिए, रॉ मटेरियल पर टैक्स है वो कम कर देना चाहिए, जिससे हमारे घरेलू कंपनियों को फायदा हो। और अभी हो क्या रहा है, अभी ये था अभी तक तो कि रॉ मटेरियल पर टैक्स ज़्यादा था, तो उसकी वजह से क्या था कि इंडिया की जो डोमेस्टिक इंडस्ट्रीज थी उनको काफ़ी लॉस हो रहा था, क्योंकि घरेलू फर्म को नुकसान हो रहा था और बाहरी कंपनियों को नुकसान हो रहा था। आप देख सकते हो कि किस तरीके से इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम है वो कितने सस्ते इंडिया में मिल रहे थे, दस दस पचास पचास रुपये मेमोरी कार्ड वगैरह, इस तरीके के जो मतलब लोकल आइटम्स को काफ़ी नुकसान करते हैं। तो गवर्नमेंट के द्वारा ये जो पॉलिसी लेके आई है भाई कस्टम ड्यूटी बढ़ा दो, वो काफ़ी अच्छा डिसीजन है। इसके बाद में राइटर कह रहे हैं कि देखो उन्नीस सौ इक्यानवे से पहले हमारे देश में क्या थी, कस्टम ड्यूटी बहुत ज़्यादा थी, बट उस टाइम पे क्या था कि उन्नीस सौ इक्यानवे में जब क्या एल पी जी रिफॉर्म आया, अब एल पी जी रिफॉर्म आने से पहले हमारे देश में कस्टम ड्यूटी थी वो थी एक सौ पचास परसेंट के आसपास, एक सौ पचास परसेंट से ज़्यादा थी कुछ में तो, और कुछ पे एक सौ पचास परसेंट थी, तो देख सकते हो बहुत ज़्यादा कस्टम ड्यूटी थी। बट उस टाइम पे क्या कि हमारे देश में इतने हालात अच्छे नहीं थे और Manufacturing Sector इतना अच्छा नहीं था, तो इसलिए एल पी जी रिफॉर्म है उसका प्रॉपर ढंग से कुछ हद तक में फ़ायदा नहीं हो, हो पाया मेनली Manufacturing Sector के ऊपर।
देखो राइटर ऐसा कह रहे हैं कि अगर गवर्नमेंट जो कस्टम ड्यूटी गवर्नमेंट ने जो बाद में कम की ना, एल पी जी रिफॉर्म है उस टाइम पे तो थी एक सौ पचास परसेंट के आसपास, बट बाद में गवर्नमेंट ने क्या किया, एल पी जी रिफॉर्म आती है इसकी कस्टम ड्यूटी को धीरे धीरे कम करना शुरू किया और बाद में दो हज़ार सात आठ तक देखा जाए तो ये दस परसेंट पे ही आ गई थी। तो देख सकते हो कि बहुत ज़्यादा कम कर दिया था गवर्नमेंट ने। तो इसकी वजह से क्या हुआ कि इतना जो टाइम पीरियड था मेनली चौदह पंद्रह साल का, इस टाइम पीरियड में हो ये पाया कि हमारा देश है वो एक्चुअली Manufacturing Sector को बढ़ा ही नहीं पाया। मतलब हमारे देश में इतनी तीव्र गति से डेवलपमेंट नहीं हो पाया जितनी तेज़ी से जो कस्टम ड्यूटी है वो कम हो पाई। तो गवर्नमेंट को पहले कस्टम ड्यूटी को बूस्ट कर, कस्टम ड्यूटी को घटाने से पहले गवर्नमेंट को पहले इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर या Manufacturing Sector पर ध्यान देना चाहिए था, ताकि हमारे देश का Manufacturing Sector अच्छा होता। फिर उसके बाद गवर्नमेंट को कस्टम ड्यूटी है वो मेनली कम कर देनी चाहिए थी, ताकि गवर्नमेंट को इसका फायदा होता और लोगों को भी रोजगार वगैरह मिलता रहते। तो राइटर यहाँ पे कह रहे हैं कि कस्टम ड्यूटी को धीरे धीरे कम करना चाहिए था, ताकि इतने टाइम में हमारे देश की मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री है वो भी स्ट्रॉन्ग हो जाती और इंडिया को इस चीज़ का फायदा होता। बट गवर्नमेंट क्या कि सडनली कम कर दिया बहुत जल्दी, जिससे हमें नुकसान हो गया इस चीज़ का। अगली बात आती है कि इस चीज़ का जो जो भी इस टाइम पे पॉलिसी थी, एल पी जी रिफॉर्म किया जो भी थे, उसका सबसे ज़्यादा फायदा हुआ चाइना को, क्योंकि चाइना ने अपनी जो इंडस्ट्रियल पॉलिसी थी वो बहुत अच्छी बना रखी थी। चाइना पहले ही सचेत हो गया था और चाइना ने जो भी सिचुएशन थी उसका फायदा उठाया। सीधी सी बात आप ये कह सकते हो कि चाइना ने हर सिचुएशन का फायदा उठाने की कोशिश की। वहाँ पे जॉब भी काफ़ी ज़्यादा मिली लोगों को, गरीबी है वो भी काफ़ी हद तक कम हुई। तो मतलब चाइना की जो डिमांड थी वो डिमांड फुलफिल होती गई और चाइना पूरे विश्व के अंदर क्या है कि अपने जो निर्माण के जो भी अपने Manufacturing Sector के प्रोडक्ट है वो बेचने लग गया काफ़ी सस्ती रेट पे, क्योंकि वहाँ पे गवर्नमेंट क्या प्रोडक्ट पे सब्सिडी वगैरह देने लगी तो वहाँ पे प्रोडक्ट काफ़ी सस्ते बनने लगे और फिर गवर्नमेंट उनको एक्सपोर्ट करने लगी वहाँ से। तो चाइना की इंडस्ट्रियल पॉलिसी वहाँ के माहौल के अकॉर्डिंग थी, बट इंडिया ऐसा नहीं कर पाया और इंडिया इस सेक्टर में पीछे रह गया। और इंडिया ने क्या किया, इंडिया ने Manufacturing Sector पे तो फोकस किया नहीं और इंडिया ने फोकस किया वो क्या कंस्ट्रक्शन सेक्टर पे। अब आप जानते हो कि कंस्ट्रक्शन सेक्टर है उसमें कहाँ तक जॉब मिलेगी। कंस्ट्रक्शन सेक्टर में तो एक ही जॉब होती है होती है लेबर की। तो अब एक लिमिट के बाद अगर लेबर की जॉब बढ़ेगी तो देखो लेबर की तो सैलरी फिक्स होती है कि भाई आज पाँच सौ रुपये तो पाँच सौ साढ़े पाँच सौ से ज़्यादा तो बढ़ने वाली होती नहीं है, एक लिमिट ही तो होती है लेबर की सैलरी। तो वही बात कर रहे हैं आर्टिकल कि कंस्ट्रक्शन सेक्टर में क्या है कि जॉब की कोई ज़्यादा फायदा नहीं होता, मतलब जॉब मिल जाती है इजीली कंस्ट्रक्शन सेक्टर में, बट उसका कोई लॉन्ग टर्म फायदा नहीं होता है। और इसका सबसे बड़ा जो नुकसान हुआ कि रूरल एरिया की जो इनकम लेवल है वो बहुत कम हो गई, क्योंकि देखो कंस्ट्रक्शन सेक्टर में अगर लेबर का काम है तो उसके लिए कोई पढ़ा लिखा होना जरूरी नहीं होता है, और जो रूरल एरिया में जो लोग रहते थे वो एक्चुअली इस सेक्टर में ज़्यादा इंक्लूड हो गए और उसकी वजह से क्या होगी हमारे देश में मजदूरी वो बहुत सस्ती होगी और लोगों का इनकम लेवल है वो बहुत नीचे हो गया, जिससे हुआ है कि हमारा देश है वो डिस्ट्रेस में आ गया और हमें काफ़ी नुकसान हुआ और हमारे देश का Manufacturing Sector है वो बहुत पिछड़ गया। और बात ये हुई कि हमारे देश की जो Manufacturing Sector है उसमें आगे ग्रोथ भी ना आ पाई और इसकी वजह से हमें चीज़ें इंपोर्ट करने लगे और हमें और भी ज़्यादा नुकसान होने लगा। इसके बाद में आर्टिकल कह रहा है कि देखो गवर्नमेंट दो हज़ार के टाइम पे लेके सर्व शिक्षा अभियान। अब दो हज़ार एक से पहले तक क्या था कि हमारे देश में इतने ज़्यादा लोग एजुकेटेड नहीं थे, बट दो हज़ार एक में गवर्नमेंट ने टारगेट रखा कि भाई सभी को एजुकेटेड करना है। अब गवर्नमेंट ने टारगेट तो रख लिया कि सबको पढ़ाना है, तो ऑब्वियसली लोग पढ़ेंगे तो उनको जॉब की जरूरत होगी। तो इसलिए हुआ क्या, दो हज़ार चौदह पंद्रह तक लोग जो लोग पढ़े मतलब बारह तेरह साल में, अब उनको एक्चुअली जॉब की जरूरत होने लगी कि भाई हमें जॉब चाहिए और गवर्नमेंट है वो जॉब दे नहीं पा रही। कंस्ट्रक्शन सेक्टर में देखो पढ़े लिखे लोग जाना नहीं चाहेंगे और ना ही वहाँ पे उनके लिए फायदा होता है।
अब सरकारी जॉब वो एक लिमिट के बाद गवर्नमेंट प्रोवाइड कर नहीं सकती और Manufacturing Sector इंडिया का अच्छा नहीं है, तो इसलिए लोगों के पास ऑप्शन क्या बचा, तो लोगों ने क्या किया, धीरे धीरे कृषि सेक्टर पे, एग्रीकल्चर सेक्टर पे फोकस करना शुरू कर दिया। अब एग्रीकल्चर सेक्टर है उसमें मार्जिनल ग्रोथ रेट की बात होती है कि मतलब वहाँ पे इतनी ग्रोथ है वो होती नहीं है। एग्रीकल्चर सेक्टर में आपको पता है कि छिपी हुई बेरोजगारी का कॉन्सेप्ट है वो भी शामिल होता है। देखो उसमें क्या होता है एग्रीकल्चर सेक्टर में, जैसे कि ये मान लो कि किसी के पास ये एक खेत है, इस खेत में अगर चार लोग काम कर रहे हैं और वो कुल मिला के मान लो कि एक साल में सौ किलो अनाज, केवल एग्जाम्पल ले रहे हैं कि सौ किलो अनाज प्रोड्यूस कर रहे हैं, अगर यहीं पे चार की जगह पांच लोग लगे तो क्या करेंगे, वो सौ किलो की एक सौ दो किलो कर लेंगे, एक सौ पाँच किलो कर लेंगे, इससे ज़्यादा तो प्रोड्यूस नहीं कर पाएंगे, क्योंकि तो खेत की भी लिमिट तो होती है ना। ऐसा थोड़ी कि खेत में आप यहाँ पे सौ की जगह सीधे पाँच सौ कर दोगे। टेक्निकल आप यूज करोगे, चलो आप बहुत ज़्यादा मेहनत करोगे तो सौ से एक सौ पाँच हो जाएगा, एक सौ दस हो जाएगा। तो मतलब हुआ क्या कि अगर यहाँ पे एक आदमी जुड़ा उसके कंपेरिजन में जो होनी चाहिए थी ग्रोथ उतनी नहीं हो पाई, और यहाँ पे क्या एक तरीके से बेरोजगारी छिपी रहती है कि यहाँ पे लगता है कि हाँ ये आदमी काम कर रहा है, बट रियल में अगर वो आदमी को काम नहीं कर रहा हो तो भी इस सेक्टर में कोई खास फायदा नहीं पड़ता है। तो इस तरीके की जो हमारे देश में बेरोजगारी एम्प्लॉयमेंट है वो एग्रीकल्चर सेक्टर में बहुत ज़्यादा है। मतलब एग्रीकल्चर सेक्टर में लोगों के पास ज़मीन है वो तो है कम और काम करने वाले लोगों की संख्या ज़्यादा, जिससे वहाँ पे लगता तो ऐसे लोगों को कि भाई जॉब मिल रही है, देखो खेतों में काम कर रहा है, बट रियल में कोई काम नहीं होता है। तो वो बात राइटर राइटर यहाँ पे कह रहे हैं कि लोग धीरे धीरे क्या किया, पढ़े लिखे लोग हैं वो भी एग्रीकल्चर सेक्टर की तरफ मूव करने लगे। हुआ ही कि एग्रीकल्चर सेक्टर वो भी डिस्ट्रेस में था, वो भी एक लिमिट के बाद लोगों को जॉब मतलब जॉब जॉब देने का मतलब है कि वो भी एक लिमिट के बाद ज़्यादा प्रॉफिट नहीं दे सकता, और इससे हमारे देश में टेंशन और ज़्यादा पैदा होगी और लोगों में काफ़ी मतलब से असंतोष और फैलता जा रहा था। तो अब गवर्नमेंट के द्वारा जो डिसीजन लिया गया है कि भाई Manufacturing Sector को बूस्ट किया जाए और Manufacturing Sector पर फोकस किया जाए ताकि हमारी यूथ है, जो डेमोग्राफिक डिविडेंड है, उसका प्रॉपर ढंग से यूज किया जा सके। तो इसीलिए गवर्नमेंट के द्वारा इस चीज़ का, गवर्नमेंट के द्वारा कस्टम ड्यूटी को बढ़ा के अच्छा स्टेप है वो उठाया जा रहा है। मतलब टैलेंट है उसका सही ढंग से यूज करने के लिए गवर्नमेंट का नया स्टेप है। बाद में बात आती है कंक्लूजन की। तो कंक्लूजन में राइटर का ये कहना है कि देखो कस्टम ड्यूटी को बढ़ाने से Manufacturing Sector में जॉब बढ़ेगी, बहुत अच्छी बात है, इससे इंडिया के लोगों को रोजगार मिलेगा। और इसी के साथ जो गवर्नमेंट का इस बार आई जी एस टी का जो कॉन्सेप्ट लेके आया गया था वो भी बहुत अच्छी बात है, क्योंकि उससे इंडियन फर्म को फायदा होगा, इंडिया का जो एक्सपोर्ट है वो बढ़ेगा, और इसी के साथ जो इंडिया के जो फर्म है वो फॉर्मल हो जाएंगे धीरे धीरे। क्योंकि देखो अभी नोटबंदी के बाद भी कुछ सेक्टर थे जो टच्चू पुंजे सेक्टर थे वो धीरे धीरे खतरे मतलब बंद हो गए, और जो अच्छे सेक्टर है वो सामने उभर के हैं। तो एक तरीके से क्या है कि जो पहले कचरा था वो अपने आप छट गया और फॉर्मल सेक्टर जो है वो लगातार बढ़ते जा रहे हैं, क्योंकि जी एस टी के अंदर आपको पता है कि सभी फर्म को रजिस्टर करवाना काफ़ी जरूरी है, तो ये भी काफ़ी अच्छा डिसीजन है। इसके बाद में राइटर कह रहे हैं कि देखो एक तो रुपया है उसको सॉफ्ट करना होगा गवर्नमेंट को, मतलब रुपये की थोड़ी वैल्यू है वो नीचे रखनी होगी। क्यों? क्योंकि देखो अगर रुपया स्ट्रॉन्ग होता है तो हमारे देश का इम्पोर्ट है वो बढ़ता है, इसलिए गवर्नमेंट को रुपया है उसको सॉफ्ट करना थोड़ा मतलब रुपये की वैल्यू थोड़ा नीचे रखनी होगी ताकि हमारे देश का जो एक्सपोर्ट है वो बूस्ट बूस्ट हो सके।
और अभी हमें जरूरत इस चीज़ की है कि हमारे देश का एक्सपोर्ट बढ़े, ताकि इंडिया का एक्सपोर्ट तभी बढ़ेगा जब इंडिया का Manufacturing Sector बढ़ेगा। और अगर Manufacturing Sector बढ़ेगा तो इसका मतलब है कि लोगों को रोजगार मिलेगा और गवर्नमेंट जो डिमांड है वो फुलफिल कर पाएगी। और रूरल एरिया में इनकम लेवल बढ़ाना होगा। अब देखो रूरल एरिया के लोगों का इनकम बढ़ाना इसलिए जरूरी है क्योंकि हमारे देश का मैक्सिमम एरिया क्या है, रूरल एरिया है। अगर रूरल एरिया के लोगों की इनकम बढ़ती है मतलब उनके पास आएगा पैसा। अगर उन लोगों के पास पैसा आएगा तो ऑब्वियसली वो कहीं ना कहीं मार्केट में जाके कुछ खरीदेंगे, तो मार्केट में कुछ खरीदेंगे तो मार्केट में डिमांड भी तो बढ़ेगी ना। तो मतलब होगा क्या, मार्केट में डिमांड बढ़ेगी तो इसलिए इंडस्ट्री की तरफ भी डिमांड बढ़ेगी। तो इंडस्ट्री क्या करेंगी, ज़्यादा प्रोडक्शन करेंगी, ज़्यादा प्रोडक्शन करेंगे तो लोगों को ज़्यादा रोजगार देना होगा उन्हें, ज़्यादा रोजगार देंगे तो क्या होगा, हमारे देश की जो इकोनॉमी है वो पटरी पे आ जाएगी। तो मतलब वो सारा कॉन्सेप्ट है वो आगे चलता रहेगा, तो इससे हमारे देश को काफ़ी फायदा होगा। तो गवर्नमेंट को पहले रूरल एरिया की इनकम लेवल को बढ़ाना होगा, इसीलिए गवर्नमेंट है वो आजकल किसानों के लिए और काफ़ी फ्रेंडली जो पॉलिसी वो लेके आ रही है ताकि लोगों को फायदा हो। अब चलते हैं हम आगे। अगला जो आर्टिकल आया वो आया सुप्रीम कोर्ट की फंक्शनिंग के बारे में। तो सुप्रीम कोर्ट की फंक्शनिंग के बारे में जो आर्टिकल है इसके बारे में जो पॉइंट है वो हम यहाँ पे एक बार उनको देख लेते हैं। देखो अभी आर्टिकल में ये बताया गया है कि सुप्रीम कोर्ट का सबसे पहले जिक्र किया गया वो किया गया है बारह जनवरी की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस आयोजित की गई थी सुप्रीम कोर्ट के चार सीनियर मोस्ट जजेस की तरफ से। उन्होंने मीडिया के सामने डायरेक्टली कॉन्फ्रेंस प्रेस कॉन्फ्रेंस रखी थी, पहली बार इंडिया में ऐसा हुआ था। फिर उन्होंने जो भी अपने आरोप थे या जो भी अपनी समस्या थी वो मीडिया के सामने रखी थी। तो उस चीज़ के ऊपर ही बाद में क्या हुआ, उस चीज़ के बाद में हमारे जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है दीपक मिश्रा, उन्होंने एक्चुअली नया रोस्टर सिस्टम लेके, नया रोस्टर सिस्टम वो लिए लेके आए कि भाई पहले जो जजों का आरोप लगा था कि जजेस की प्रॉपर ढंग से जो ट्रांस ट्रांसपेरेंसी नहीं है, सुप्रीम कोर्ट में काम प्रॉपर ढंग से नहीं चल रहा है, जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है वो अपनी मनमानी कर रहे हैं, केसेस हैं वो प्रॉपर ढंग से लोकेट नहीं कर रहे हैं, मतलब अपने अकॉर्डिंग अपने फेवर के अकॉर्डिंग केसेस दे रहे हैं और पॉलिटिकल सेंसिटिव केसेस हैं वो अपने ही लीडरों को दे रहे हैं। तो वो सारी बातें यहाँ पे आ रही थी। तो इसके बाद में नया जो रोस्टर सिस्टम आया जो कि मेनली कल से ही लागू हुआ था, वो उसको लेके आए। तो मेनली राइटर ये कह रहे हैं कि भाई जो भाई जो नया रोस्टर सिस्टम जो लेके आई है सुप्रीम कोर्ट का, जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के द्वारा लाया गया है, उसमें भी काफ़ी कुछ कमियां है। क्योंकि जो नया रोस्टर सिस्टम है यह मेनली जो केसेज हैं इंडियन सुप्रीम कोर्ट में उनको डिस्ट्रीब्यूशन के लिए है, बट इसमें काफ़ी कुछ खामियां बता रहे हैं अभी भी। अभी भी राइटर ये कह रहे हैं कि एक तो देखो जो काफ़ी सेंसिटिव केस थे, जो पॉलिटिकल सेंसिटिव केसेज हो या फिर से पी I L से संबंधित केसेज हो या फिर सोशल जस्टिस से रिलेटेड केसेज हो या कंटेम्प्ट टू कोर्ट मेट के जो जो भी केसेज हो, उन सारे केसेज को हैंडल करेंगे वो करेंगे अभी भी चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया। मतलब बात आ गई कि सारे इंपॉर्टेंट जो एरियाज हैं वो तो ले लिए चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने अपने अंडर, और बाकी जो बच्चे उसके छोटे मोटे जो एरिया बच गए वो दे दिए बाकी सीनियर बाकी जो सीनियर मोस्ट जज होते हैं उनको। तो इससे ये कह रहे हैं कि ट्रांसपेरेंसी नहीं है अभी भी सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के जो चीफ जस्टिस हैं, सी जे आई हैं, वो अपनी मनमानी कर रहे हैं। तो इनका कहना है कि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को अपनी मनमानी नहीं करनी चाहिए। हालांकि ये बात सही है, हमारे संविधान में इस चीज़ का प्रावधान है कि भाई चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है वो जजों में आगे हैं, बट उनसे बड़े नहीं है वो, बाकी सीनियर जो मोस्ट जजेस हैं उनसे आगे हैं। और इसीलिए हमारे देश में जो कोलिजियम सिस्टम आया था उसमें भी ये चीज़ क्लियर की गई थी कि भाई जो कॉलेजियम सिस्टम में देखो यही प्रावधान किया गया था कि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया वो अकेले कुछ नहीं करेंगे, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है वो बाकी जो चार सीनियर मोस्ट जजेस हैं उनके साथ मिलके ही कोई डिसीजन है, उनके साथ मिलके कोई काम करेंगे, मतलब आपस में कलेक्टिव जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है उसको हैंडल करेंगे, ना कि ऐसा कि जो जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है वो अपनी मनमानी करके कोई भी डिसीजन है वो ले लें। तो राइटर के द्वारा कहा जा रहा है कि जो केसों का जो डिस्ट्रीब्यूशन था, जो वितरण की जो बात आती है, वो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को बाकी चार जजों के साथ मिलकर ही डिसाइड करना चाहिए था कि हाँ ये केस कौन हैंडल करेगा, ये केस कौन हैंडल करेगा, उसके अकॉर्डिंग ही। इससे ये होता कि एक तो ट्रांसपेरेंसी बढ़ती और एक तो होता है कि जो अथॉरिटी है उसका मिसयूज नहीं होता। अब देखो हो क्या रहा है कि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया अपनी मनमानी कर रहे हैं और जो अपनी अथॉरिटी है उसका मिसयूज कर रहे हैं। इसके साथ बात आती है कि सब्जेक्ट वाइज केसेज हैं वो भी डिस्ट्रीब्यूट नहीं हो रहे हैं। तो राइटर ये कह रहे हैं कि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को जो केसों का वितरण है वो बाकी चार सीनियर मोस्ट जजों के साथ मिलकर करना चाहिए और एक तरीके से सब्जेक्ट वाइज केसेज हैं वो डिस्ट्रीब्यूट करने चाहिए कि भाई ये जज है इस मामले में परफेक्ट है तो इसको इससे रिलेटेड केस ही देना चाहिए, ताकि ट्रांसपेरेंसी ज़्यादा अच्छी और वो अच्छे ढंग से डिसीजन है वो आ सके। तो ये था कंप्लीट आर्टिकल जो हमने यहाँ पे डिस्कस किया। आज मेनली दो आर्टिकल काफ़ी अच्छे थे। इसके अलावा एक इंडियन एक्सप्रेस का एक आर्टिकल है, तो वो आज हम देखते हैं कि शाम तक डिस्कस करेंगे, काफ़ी अच्छा आर्टिकल है। उसमें मेनली ये आया कि जो Maldives की डेमोक्रेसी है उसके बारे में डिस्कस किया गया कि वहाँ पे अभी कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस है, तो वो हम आज शाम को देखेंगे अलग से उस आर्टिकल को। तो आज की डिस्कशन में इतना ही। Thanks thanks for discussion.